Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 25th of May 2023. तो गाइस आज है तारीख 25 मई 2023 और है थर्सडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है सोन रिवर को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड। इसको अच्छे से मैप में देखना, देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2013 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, हमारे भारतीय संविधान के according which of the following are fundamental for the governance of the country. Hindi में अगर हम बात करें तो देश के शासन के लिए कौन सी चीज़ आपको मौलिक देखने को मिलेगी। नीचे आपको ऑप्शन दिए गए हैं, option A fundamental rights, option B fundamental duties, option C directive principles of state policy, या फिर ऑप्शन डी फंडामेंटल राइट्स और फंडामेंटल ड्यूटीज़ दोनों साथ में। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है, एटलीस्ट सभी को उसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। दोस्तों ऐसे आपको सौ से ज़्यादा आर्टिकल्स मिल जाएंगे जहां पर बात की जा रही है 100 किलोमीटर रोड इन 100 आवर्स की। तो 100 घंटों में 100 किलोमीटर की जो रोड है वो यहाँ पर तैयार की है इंडिया ने, और इसी के साथ में एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है। जैसा आप लोग यहाँ पर काफ़ी सारे आर्टिकल्स देख पा रहे होंगे, मिंट का आर्टिकल है, हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल है। Record 100 kilometre road constructed in 100 hours on Ghaziabad Aligarh expressway. तो गाजियाबाद अलीगढ़ एक्सप्रेसवे जो है वहीं पर इस रोड को तैयार किया गया है। तो एक कंपनी है एल एन टी यानी कि लार्सन एंड टूब्रो, तो इस ग्रुप ने एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। इस वर्ल्ड रिकॉर्ड के अंदर में जैसा आप पढ़ ही चुके हो, 100 घंटे के अंदर अंदर 100 किलोमीटर की एक नई सड़क का निर्माण किया है। और इतना ही नहीं, केवल जो ये सड़क बनी है इसमें कितनी ज़्यादा लागत लगी है, लगभग 2000 जो कर्मचारी हैं उन्होंने 24 घंटों तक लगातार काम किया है। जितना भी यहाँ पर 100 घंटे लगे हैं लगातार काम चला है और ये 2000 वर्कर्स ने मिलकर किया है। उसके बाद जाके यहाँ पर ये 100 किलोमीटर की सड़क तैयार हुई है। इससे पहले का एक और रिकॉर्ड है, वो रिकॉर्ड है 75 घंटे में 75 किलोमीटर की सड़क का, लेकिन वो रिकॉर्ड अब ब्रेक हो चुका है। अब ये 100 किलोमीटर्स इन 100 आवर्स का रिकॉर्ड बन चुका है। क्लियर हो गया।
इसी दौरान जो हमारे यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी जी हैं, जिनका पिक्चर आप स्क्रीन पर देख भी पा रहे होंगे, इन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से पूरी टीम को बधाई दी है और इसके बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी है कि आखिरकार कैसे जो ये पूरा हमने एक्सप्रेसवे तैयार किया है, इससे कितनी हेल्प मिलने वाली है। और बिल्कुल कंफर्म किया गया है कि बिल्कुल ये एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड है। वैसे यहाँ पर आप देखोगे आर्टिकल्स में तो 100 किलोमीटर लिखा हुआ है, लेकिन अगर हम टू बी प्रिसाइज बात करेंगे तो ये 118 किलोमीटर की जो रोड है वो तैयार की गई है 100 आवर्स में। गडकरी जी ने अपना ट्वीट भी किया है, ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर आप जाकर देख सकते हो, इसके बारे में और इन्फॉर्मेशन लेनी है तो। वैसे यहाँ पर इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी है। उसके अलावा बोला गया है कि जो ये गाज़ियाबाद अलीगढ़ का पूरा रोड तैयार किया गया है और ये कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट लिंक बनने वाला है। यहाँ से व्यापार, इंडस्ट्रियल हब, एग्रीकल्चर एरियाज़ हो गए, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हो गए, इन सभी जगह में काफ़ी बड़ी हेल्प मिलने वाली है। ये रोड काफ़ी ज़्यादा मदद करेगी जो हमारे गुड्स एंड सर्विसेज हैं, जिनका लगातार मूवमेंट हो रहा है, वो स्मूथ तरीके से मूवमेंट करवा सके हम लोग आराम से यहाँ पर उनको कहीं पर भी गुड्स को ले जाया जा सके, लाया जा सके, इसमें काफ़ी ज़्यादा मदद देने वाली है ये वाली रोड। उसके अलावा इस रोड में एक टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है, उस टेक्नोलॉजी के बारे में ज़रूर से ध्यान रखना, उसका नाम है C C P R। C C P R इस टेक्नोलॉजी का नाम है। फुल फॉर्म क्या है? Cold central plant recycling technology. इस नई इनोवेटिव टेक्नोलॉजी का इस प्रोजेक्ट में यूज़ किया गया है, जिसका मेन मकसद है कि रोड को बनाते हुए कोई इतना पोल्यूशन ना हो, है ना। इस अप्रोच को अडॉप्ट करते ही इससे क्या होता है, जो फ्यूल का कंजम्पशन होता है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है, जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन होता है, जो पोल्यूशन होता है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। ये बात खुद हमारे यूनियन मिनिस्टर ने मेंशन की है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। दोस्तों वैसे इस आर्टिकल को मैं कल भी पढ़ा चुका था, बट एक दो दिन न्यूज़ में रहेगा, उसके बाद ये गायब हो जाएगा, तो बस इसके बारे में थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं और एक बार रिवीजन भी कर लेंगे तो और अच्छे से यहाँ पर ये दिमाग में सेटल हो जाएगा। बात यहाँ पर की जा रही है नए पार्लियामेंट वाली बिल्डिंग की। जो नए पार्लियामेंट की बिल्डिंग है ट्रायंगुलर शेप में, उसका उद्घाटन होना है 28 तारीख को, यानी कि संडे में। तो बहुत सारी जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं वो यहाँ पे मना कर रही हैं, वो कह रही हैं कि हम यहाँ पर इसके उद्घाटन में प्रेजेंट नहीं होंगे, हम इसका उद्घाटन स्किप कर देंगे। अच्छा, रीज़न क्या है? तो लगभग 19 ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज साथ में इकट्ठी हो चुकी हैं, जिसमें कांग्रेस भी है, आम आदमी पार्टी है, तृणमूल कांग्रेस, उसके बाद में जनता दल, नेशनल कांग्रेस पार्टी बता ही चुका हूँ, शिवसेना, सीपीआई, समाजवादी पार्टी, ये सब साथ में इकट्ठे हो चुके हैं। इनका कहना है हम इस इनाग्रेशन को, इस उद्घाटन को अटेंड नहीं करने वाले, इस इवेंट में नहीं आएंगे। रीज़न क्या है? इनका कहना यह है कि जो हमारे प्रधानमंत्री हैं मोदी जी, वो उद्घाटन करेंगे इस पार्लियामेंट की बिल्डिंग का, इस वजह से नहीं आएंगे। अब ये क्या बात हुई? कहना यहाँ पर यह है कि देखो, उद्घाटन जो होना चाहिए ना, वो प्रधानमंत्री के हाथों नहीं, हमारे प्रेसिडेंट के हाथों होना चाहिए।
तो अगर प्रेसिडेंट के हाथों होता तो तो हम लोग यहाँ पे बिल्कुल आते, अटेंड करते, बट अभी यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर्स का उद्घाटन करेंगे, इस वजह से हम इसको अटेंड नहीं करने वाले। ये बात यहाँ पे कई सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ के थ्रू यहाँ पर मेंशन की गई है। उसके अलावा बीजू जनता दल, उसके बाद यहाँ पर वाई आर वाई एस आर जो कांग्रेस पार्टी है, इन्होंने बोला है कि हम तो अटेंड करेंगे, जो भी इवेंट होगा, अट्ठाईस मई को इवेंट है, हम आएंगे। बट उन्नीस ऐसी पार्टीज है जो कि साथ में इकट्ठी हो चुकी हैं। I hope आपको यहाँ पर इसके बारे में जो चीज़ें वो क्लियर हो चुकी हैं। इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है। अट्ठाईस उनतीस तारीख के बाद ना ये आर्टिकल दब जाएगा, उसके बाद ज़्यादा न्यूज़ में नहीं आएगा। तो आपने थोड़ा सा नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग के बारे में जानना ज़रूरी है। मैं आपको बार बार ये पिक्चर दिखा रहा हूँ क्योंकि कुछ आर्टिकल्स ऐसे होते हैं जिसको बार बार रिवाइज़ करना बहुत ज़रूरी होता है। एग्जामिनेशन में कहीं ना कहीं इन टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आने के चांसेस बढ़ जाते हैं क्योंकि लगातार ये न्यूज़ में बना हुआ है। ठीक है, तो कई सारे एग्जामिनेशन में सवाल बन सकता है इस पार्लियामेंट की बिल्डिंग को लेकर। तो ये आप देख पाओगे पार्लियामेंट की बिल्डिंग कुछ इस प्रकार से यहाँ पर दिखाई पड़ रही है। पहले वाली जो है वो गोल शेप में है और ये वाली जो है ये ट्रायंगुलर शेप में आपको नजर आएगी। अब इसका शेप ट्रायंगुलर है लगभग। यहाँ पे ना लोकसभा राज्यसभा ऑब्वियस ही बात है, जैसे पुराना पार्लियामेंट में वैसे इसमें भी है लोकसभा राज्यसभा और सेंट्रल लॉन्ज आपको देखने को मिलेगा। लेकिन जो लोकसभा और राज्यसभा और सेंट्रल लॉन्ज है उनके थीम हैं, वो थीम ध्यान रखना। लोकसभा का थीम है पीकॉक, राज्यसभा का थीम है लोटस, पीकॉक जो कि हमारा नेशनल बर्ड है, लोटस नेशनल फ्लावर है। सेंट्रल लॉन्ज का थीम है बनियान का पेड़, ठीक है, जो कि हमारा एक नेशनल ट्री है। यहाँ पे जो लोकसभा है नए वाले पार्लियामेंट के अंदर में, इसमें जो सीट की कैपेसिटी है वो ट्रिपल एट है, आठ सौ अट्ठासी सीट्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। राज्यसभा की लगभग थ्री एटी फोर सीट्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। वैसे लोकसभा का हॉल थोड़ा ज़्यादा बड़ा है, यानी कि कभी अगर पार्लियामेंट में जॉइंट सेशन करवाना हो, यानी लोकसभा और राज्यसभा दोनों के मेंबर्स साथ में बैठने हो, तो फिर उसके लिए क्या होगा, तो उसके लिए यहाँ पर लोकसभा का हॉल यूज़ किया जाएगा। इसकी जो कैपेसिटी है जॉइंट सेशंस को लेकर वो लगभग 1272 सीट्स की यहाँ पे कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। कॉस्ट जो है यहाँ पर 971 करोड़ के आसपास लग चुका है, ऐसा भी यहाँ पर बोला जा रहा है। ठीक है, क्लियर हो गया। आगे आते हैं। नाउ नेक्स्ट पेज पर आते हैं। यहाँ पर दो तीन आर्टिकल हैं छोटे छोटे और इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं। जैसे यहाँ पर एक आर्टिकल ये वाला है, सुप्रीम कोर्ट का एक स्टेटमेंट है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला है, independence of judiciary is a part of basic structure of constitution. अब ये टॉपिक भी कई बार न्यूज़ में रह चुका है। अभी आपको पता है इस बार ना लगभग ये वाला जो साल है इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि जो केशवानंदा भारती केस था उसको पचास साल भी हो चुके हैं आपकी बार, और वो केशवानंदा भारती केस से ही बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन का जो कॉन्सेप्ट है वो निकल कर आया था। और उससे पहले हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट है उन्होंने बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन की बात छेड़ी थी। तो ये जो टॉपिक है ये लगातार न्यूज़ में आ रहा है। इससे पता चलता है कि हाँ ये एग्जाम के लिए रेलिवेंट है, ये वापस से न्यूज़ में आ चुका है। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की साइड से बोला गया कि देखो जो जुडिशरी है उसका इंडिपेंडेंस रहना ज़रूरी है।
क्योंकि जब आप लोग देखोगे ना तो जैसे कि हमारे पास में लेजिस्लेटिव है, एग्जीक्यूटिव है और जुडिशरी है, ठीक है। लेजिस्लेटिव जिसका मेन काम होता है कानून को बनाना, एग्जीक्यूटिव उस कानून को लागू करना, और जुडिशरी जिसमें हमारे सारे कोर्ट्स वगैरह आ गए, इनका काम है ये देखना कि जो कानून बने हैं, लागू हुए हैं, वो सही से फॉलो किए जा रहे हैं या नहीं किए जा रहे हैं, ठीक है। तो लेजिस्लेचर में क्या चीज़ आ जाती है? लेजिस्लेचर में हमारा पार्लियामेंट आ जाता है जो कानून को बना रहा होता है। एग्जीक्यूटिव के अंदर हमारे हेड ऑफ स्टेट आ जाते हैं, प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, ये सारे लोग यहाँ पर आ जाते हैं, ठीक है। कैबिनेट पूरा आ जाता है जो कि इन कानून को लागू करने का काम करता है। कोर्ट यहाँ पे देखता है ये चीज़ें सही से फॉलो हो रही हैं या नहीं हो रही हैं। तो कहीं ना कहीं ये तीनों ना एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट, एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंसी आपको देखने को मिलेगी। और ऐसा नहीं है कि इन तीनों में से किसी एक के पास सारी पावर्स है। यहाँ पे कुछ गलत होता है तो जुडिशरी बीच में आ जाएगा, इधर कुछ गलत होता है तो दूसरी बॉडी बीच में आ जाएगी। तो यहाँ पर ऐसा आपको देखने को मिलेगा। ये हमारे सरकार की तीन इंपॉर्टेंट ब्रांचेस कहलाती हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो जुडिशरी है, इनका कहना है कि हमारा इंडिपेंडेंस रहना भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हम अलग हैं। कहीं ना कहीं यहाँ पे पहले भी कई बार जुडिशरी का कहना है, कई बार कोशिश की गई है जुडिशरी की इंडिपेंडेंस को ख़त्म करने की, क्योंकि अभी आपको पता है सुप्रीम कोर्ट के अंदर में जैसे जो जजेस का अपॉइंटमेंट होता है वो कैसे होता है, कॉलेजियम सिस्टम के माध्यम से होता है। कॉलेजियम सिस्टम में टोटल पाँच मेंबर्स होते हैं, एक हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं और चार सुप्रीम कोर्ट के बाकी जजेस होते हैं। तो यानी कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस को अपॉइंट करने के लिए भी सुप्रीम कोर्ट के ही पांच जज बैठे हैं अपॉइंटमेंट के लिए। तो कहीं ना कहीं इसकी वजह से कॉलेजियम सिस्टम के ऊपर कई सारे सवाल उठाए जाते हैं। बोला जाता है कि यहाँ पे फेवरेटिज्म देखने को मिलेगा, नेपोटिज्म देखने को मिलेगा, अपने ही पसंदीदा लोग को ये लोग आगे बढ़ाते चले जाएंगे, बाकी जो दूसरे टैलेंटेड जजेस हैं वो यहाँ पर उनका अपॉइंटमेंट नहीं हो पाएगा। इस प्रकार की बातें यहाँ पर बोली जाती हैं कॉलेजियम सिस्टम को लेकर। यही एक कॉलेजियम सिस्टम का एक क्रिटिसिज्म भी है। इसको लेकर सरकार ने कोशिश किया नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन लाने के लिए, एनजेएसी को लाने के लिए। सरकार की कोशिश थी एनजेएसी लाने की, और इसमें यह बोला गया था कि इसमें हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे, उसके साथ साथ बाकी और मेंबर्स भी होंगे, हमारे लॉ मिनिस्टर होंगे, उसके अलावा सरकार के कुछ मिनिस्टर्स होंगे, यानी गवर्नमेंट के कुछ मिनिस्टर्स यहाँ पे होंगे, प्राइम मिनिस्टर होंगे, यानी कि सरकार का भी रिप्रेजेंटेशन होगा। ये सब मिलकर जजेस का अपॉइंटमेंट करेंगे, ना कि कॉलेजियम सिस्टम। ये बात रखी गई थी बहुत पहले कि एनजेएसी क्या करेगा, ये हमारे जजेस का अपॉइंटमेंट करेगा, कॉलेजियम सिस्टम नहीं करेगा। बट सुप्रीम कोर्ट आया बीच में और उसने यहाँ पर इस एनजेएसी को अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया और ये जो अमेंडमेंट एक्ट किया गया था ये यहाँ पे ख़त्म कर दिया। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये यहाँ पे हम लोग रद्द करते हैं, या अनकॉन्स्टिट्यूशनल है क्योंकि इससे जुडिशरी इंडिपेंडेंस नहीं हो पाएगी। जुडिशरी के ऊपर कहीं ना कहीं दबाव आने लगेगा और दूसरी जगह से भी, क्योंकि यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफिसर्स भी हैं, बाकी और ऑफिसर्स भी हैं, बाकी और यहाँ पर मेंबर्स भी हैं बेसिकली, तो उनका भी इन्वॉल्वमेंट यहाँ पर आ जाएगा। हम नहीं चाहते उनका इन्वॉल्वमेंट भी जुडिशरी में आए, ये बात उनका कहना था। और क्योंकि यहाँ पर जो इंडिपेंडेंस है जुडिशरी की वो यहाँ पर बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, इस वजह से सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को बोला है कि हमारे ये बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का ही हिस्सा है। अब लोग काफ़ी कन्फ्यूज़ हो जाते हैं कि आखिरकार ये बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है क्या, लोगों को जल्दी समझ में नहीं आता है। चलो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ ये है क्या।
आपको एक केस याद होगा, मैंने लगभग 26 अप्रैल या 27 अप्रैल के वीडियो में पढ़ाया है, ठीक है, थंबनेल भी लगाया एग्जैक्टली। तो वो केस था केशवानंदा भारती केस 1973 का। इस केस को हम लोगों ने काफ़ी डिटेल से पहले भी कवर किया है, मैं आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इस केस के अंदर में एक लैंडमार्क जजमेंट निकल कर आया सुप्रीम कोर्ट का, और सुप्रीम कोर्ट ने बोला, यहाँ पे एक नया कॉन्सेप्ट आ चुका था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन का, ठीक है, या फिर कह सकते हो बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन का। ये कॉन्सेप्ट, नया कॉन्सेप्ट आ चुका था। और इस केस को ना हम लोग फंडामेंटल राइट केस के नाम से भी जानते हैं। ध्यान रखना, तो आपसे पूछा जाए फंडामेंटल राइट केस कौन सा है, तो वो केशवानंदा भारती केस की ही बात कर रहे होते हैं। तो इस केस में सबसे बड़ी बेंच बैठी थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर में, तेरह जज बैठे हुए थे इस केस की सुनवाई करने के लिए। सेवन इस टू सिक्स से यहाँ पर जजमेंट आया। ऑब्वियसली बात है, सात जज एक तरफ हो गए तो मेजोरिटी में वहीं पर डिसीजन चला गया। और वहाँ पे क्या डिसाइड किया गया कि देखो हमारी जो पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट के पास में पावर्स हैं कि पार्लियामेंट संविधान में कोई भी बदलाव कर सकता है। जो हमारी पार्लियामेंट है हमारे संविधान में कोई भी चेंजेस कर सकती है, ठीक है, हम इसको मानते हैं। लेकिन यहीं पर एक चीज़ और ऐड करते हैं, पार्लियामेंट सब कुछ बदल सकता है, हटा सकता है, डाल सकता है, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन को हाथ नहीं लगा सकता। कुछ भी कर लो आप, कुछ ही बदल लोगे, लेकिन आप बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन को हाथ नहीं लगा सकते। ये बात यहाँ पर केशवानंदा भारती केस में मेंशन कर दी गई है। अब पार्लियामेंट आया, पार्लियामेंट ने बार बार कई बार कोशिश की है कि सुप्रीम कोर्ट के इस वाले जजमेंट को हटाने की, रद्द करने की, बट यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने दूसरे केसेस में यहाँ पर कह सकते हो कि पार्लियामेंट के जितने भी अमेंडमेंट्स हैं उनको अनकॉन्स्टिट्यूशनल कह के हटा दिया है। मतलब बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन अभी के समय पर एग्जिस्ट करता है। तो बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन का इवोल्यूशन हम लोगों ने समझा। अब इवोल्यूशन पढ़ोगे ना तो और आधा घंटा एक घंटा लग जाएगा कि काफ़ी सारे, ऐसा नहीं है कि एकदम से यहाँ पर केशवानंदा भारती केस आ गया था, नहीं, इससे पहले कुछ और छोटे छोटे केसेस हुए थे, उसके बाद यहाँ पर केशवानंदा भारती केस आया था, ठीक है। तो इसका इवोल्यूशन धीरे धीरे करके हुआ था, ये आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है। जैसे मैंने बोला कि पार्लियामेंट ने बाद में फिर से यहाँ पर इसके अंदर अमेंडमेंट करने की कोशिश की है, और पार्लियामेंट ने यहाँ पर सोचा कि अगर सुप्रीम कोर्ट ऐसे बीच में आएगा तो हम लोग कुछ चेंजेस करते हैं, और पार्लियामेंट ने डिसाइड किया कि हम लोग कुछ अमेंडमेंट लाएंगे और वो अमेंडमेंट में सुप्रीम कोर्ट जो है कोई भी अपनी दखलंदाजी नहीं कर सकता। बट सुप्रीम कोर्ट ने एक और केस में, बाकी जो मिनर्वा मिल्स केस था ये बाद का है, केशवानंदा भारती केस के बाद में यहाँ पर ये केस आया था मिनर्वा मिल्स केस। तो 1980 का जो ये केस था यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने मेंशन कर दिया था कि जो यहाँ पर सरकार चाहती है, क्या चाहती है कि जो भी हम अमेंडमेंट करें उसमें कोर्ट ना आए, कोर्ट अपनी क्वेश्चन ना करे, जुडिशल रिव्यू ना हो, तो ऐसा नहीं हो सकता। इस चीज़ को इनवैलिड कह दिया मिनर्वा मिल्स केस में सुप्रीम कोर्ट ने, और बोला कि जो जुडिशल रिव्यू है ये भी बेसिक स्ट्रक्चर है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का। जुडिशल रिव्यू मतलब कोर्ट के पास में ये पावर है यहाँ पर उस मामले को देखने की और बताने की वो संवैधानिक है या असंवैधानिक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो केशवानंदा भारती केस है और मजबूत होता चला गया, बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन और मजबूत होता हुआ चला गया। नाउ सवाल यह है कि बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन में क्या है, मतलब सरकार सब कुछ बदल सकती है, ठीक है, है ना। सरकार सब कुछ यहाँ पे चेंज कर सकती है संविधान में, लेकिन सॉरी पार्लियामेंट, सरकार कह रहा हूँ, पार्लियामेंट यहाँ पे सब कुछ चेंज कर सकता है, ठीक है, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर को हाथ नहीं लगा सकता, ये सुप्रीम कोर्ट बोल चुका है। लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर है क्या, ये अभी तक क्लियर नहीं हुआ है। तो मैं आपको बता दूं ये क्लियर है भी नहीं, अभी भी क्लियर नहीं है। सुप्रीम कोर्ट अभी भी सही से क्लैरिफाई नहीं कर पाए हैं, अभी प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है कि एग्जैक्टली बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है। लेकिन अभी तक जितना भी इतिहास रहा है उसके हिसाब से बोला जाता है कि बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में यही चीज़ें आती हैं, जैसे हमारे संविधान की सुप्रीमेसी, संविधान सबसे ऊपर है, ये चीज़ पहली चीज़। दूसरा, यहाँ पर जो हमारी इंडियन पॉलिटी है वो सोवरेन है, डेमोक्रेटिक है और रिपब्लिक है, ठीक है, ये चीज़ आप नहीं बदल सकते। तीसरा, जो पावर्स हैं वो सबकी सेपरेट हैं, यानी कि हमारी लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, इनकी पावर्स क्या हैं अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया, सभी के पास में अपनी अलग अलग पावर्स हैं, तो आप इनकी पावर्स को चेंज नहीं कर सकते, किसी की पावर नहीं ले सकते, ये भी यहाँ पर इस बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन में आता है। फिर जुडिशल रिव्यू को ऐड कर दिया गया कि अगर पार्लियामेंट कोई एक्ट, कोई कानून वगैरह लेकर आता है, उसमें यहाँ पर जो कोर्ट है वो भी आ सकता है, कोर्ट भी यहाँ पर उस पर रिव्यू देख सकता है, देख सकता है कि वो एक्ट कैसा है कैसा नहीं है। तो जुडिशियल रिव्यू का प्रोविजन भी यहाँ पर बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन में, पार्लियामेंट इसको भी नहीं हटा सकता। फिर पार्लियामेंट्री सिस्टम, हमारा राज्यसभा लोकसभा पूरा सिस्टम हो गया, रूल ऑफ लॉ हो गया, principle of equality, free and fair elections हो गए, independence of judiciary very very important, ये आप डायरेक्टली देख पा रहे होंगे आर्टिकल में जो मेंशन किया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने भी बोला है कि जो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी है ये भी बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है, तो आप इसको बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकते। तो इससे कह सकते हो कहीं ना कहीं हमारे पार्लियामेंट के पास में लिमिटेशंस हो जाती हैं, वो सब कुछ चेंज कर सकते हैं, पावर है, लेकिन यहाँ पर बी एस कह सकते हो कि बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन को हाथ नहीं लगा सकते। क्लियर हो गया। नौ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट है हमारा फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप अचीव करवा सकते हो। साथ ही साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education, आपको ये प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे बारह हज़ार से ज़्यादा लोग मेरे साथ में जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। नाउ पहले दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल ये वाले हैं, इनको डिस्कस करेंगे। सबसे पहला आर्टिकल ये है, India set to triple speed of its fastest super computers. Bharat के जो सुपर कंप्यूटर हैं उसकी जो स्पीड है, प्रोसेसिंग की जो स्पीड है, उसको हम लोग और ज़्यादा बढ़ाने वाले हैं, इसके ऊपर मेन फोकस किया जा रहा है। अभी ना एक कंप्यूटर है प्रत्युष, प्रत्युष यहाँ पे इंडिया का एक most powerful civilian super computer है, जिसको Indian Institute of Tropical Meteorology जो पुणे में इंस्टीट्यूट है वहाँ पे रखा गया है, ठीक है, उसकी हम लोग बात कर रहे हैं। तो इंडिया अभी आने वाले समय में अपने और भी जो सुपर कंप्यूटर की पावर है उसको बढ़ाने वाला है। फोकस करेगा कि वो इंस्टॉल करेगा 18 पेटाफ्लॉप सिस्टम को, 18 पेटाफ्लॉप सिस्टम को इंस्टॉल किया जाएगा। अब ये फ्लॉप क्या होता है ये ध्यान रखना, फ्लॉप का मतलब है floating point operations per second.
मतलब फ्लॉप फ्लॉप दर्शाता है कि कंप्यूटर की प्रोसेसिंग की जो स्पीड है वो कितनी तेज़ है। आप कितनी ही बड़ी कैलकुलेशन कंप्यूटर में रखकर डाल देते हो तो वो कितनी देर में उसको सॉल्व कर देगा, उसकी प्रोसेसिंग स्पीड कितनी ज़्यादा है, वो यहाँ पर आप कह सकते हो जो फ्लॉप है वो हमारा डिसाइड करता है। बात क्लियर हो गई। तो यहाँ पर कह सकते हो इसकी ज़्यादा प्रोसेसिंग की पावर वाला जो कंप्यूटर है उसको हम लोग यहाँ पर जल्दी से जो हमारे सुपर कंप्यूटर्स हैं उसकी पावर को बढ़ाने वाले हैं। ऐसी बात खुद हमारे जो अर्थ साइंस मिनिस्टर हैं किरेन रिजिजू, इनकी साइड से बोली गई है। अब आप कहोगे एक मिनट, किरेन रिजिजू तो लॉ मिनिस्टर थे। नहीं, लॉ मिनिस्टर के पद से हट गए हैं, आपको पता होगा 18 मई की बात है, तो हट गए हैं। अभी यहाँ पर ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस को मिल चुकी है। तो आप लोगों से एक सवाल है, लॉ मिनिस्टर आज के समय पर कौन है, उनका नाम ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ। जिस दिन इनके बारे में पढ़ाया था उस दिन मैंने आपको उनका नाम भी बताया था, आई होप आपको याद होगा। तो इंडिया की सुपर कंप्यूटर की जो पावर्स हैं उसको बढ़ाने के ऊपर मेन फोकस किया जा रहा है। आने वाले कुछ महीने में उसकी स्पीड को हम लोग यहाँ पर इंक्रीज़ करेंगे। लेकिन आज का सिनेरियो देखें तो इंडिया के पास में जो सबसे ज़्यादा पावरफुल सुपर कंप्यूटर हैं वो है प्रत्युष और मेहर। ये दो कंप्यूटर्स आपको देखने को मिलेंगे जिसकी कैपेसिटी है 6.8 पेटाफ्लॉप्स की, और एक पेटाफ्लॉप का होता है, एक petaflop is equals to thousand trial trillion flops, यानी कि जो इसकी प्रोसेसिंग पावर है उसकी बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप कह सकते हो ये 6.8 पेटाफ्लॉप्स की पावर का हमारे पास में ऑलरेडी सुपर कंप्यूटर एग्जिस्ट करता है, और वो कहाँ पर है? Indian Institute of Tropical Meteorology, जो कि पुणे में आपको ये इंस्टीट्यूट देखने को मिलेगा। तो सुपर कंप्यूटर्स का मेन काम क्या होता है वो सब कुछ हम डिस्कस करेंगे, लेकिन आपको बता दूं जो ये कंप्यूटर हमने बनाए थे सुपर कंप्यूटर मोस्ट पावरफुल वाले, 2018 में इसको तैयार किया गया था, 438 करोड़ का इन्वेस्टमेंट यहाँ पर लगा था। और अभी कुछ नए और सुपर कंप्यूटर्स भी भारत बनाने वाला है, उसके नेमिंग अभी बनाई जाएगी, मतलब कि कौन कौन से कंप्यूटर्स होंगे उसके नाम बताए जाएंगे। तो ये जो नए सुपर कंप्यूटर्स हैं इनकी नेमिंग अभी बताई नहीं गई है, बट इसको इंपोर्ट करने वाले हैं हम लोग फ्रांस से। जो फ्रांस की कॉरपोरेशन एक कंपनी है ATOS करके, हम वहाँ से हम लोग यहाँ पर ये कंप्यूटर परचेस करेंगे। मोदी सरकार ने एक डील साइन करी थी फ्रांस के साथ में लगभग साल 2018 में, जहाँ पे मेन मकसद था कि 4500 करोड़ खर्च के हम लोग यहाँ पर एक सुपर कंप्यूटर को 2025 तक लेंगे। ठीक है, तो अभी कुछ कंप्यूटर्स के नेमिंग बाकी है, उनका इंपोर्टिंग बाकी है, तो ये आने वाले समय पर लगातार चर्चा में रहने वाले हैं। वैसे आपसे वन डे एग्जामिनेशन में पूछा जाए, ये तो खैर सुपर कंप्यूटर्स की ताकत हो गई कि हाँ इनकी प्रोसेसिंग स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। अब ये तो इंडिया का भी एक सुपर कंप्यूटर है, लेकिन पूछा जाए दुनिया का सबसे हाई परफॉर्मेंस वाला कंप्यूटिंग सिस्टम कहाँ पर है या कौन सा है, तो वो है, ध्यान रखना उसका नाम बता रहा हूँ, फ्रंटियर क्रे सिस्टम। और ये कहाँ पर है? ओकारिज नेशनल लेबोरेटरी में, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स में है, अमेरिका में है। तो अमेरिका के अंदर कह सकते हो कि अभी सबसे ज़्यादा पावरफुल जो ये सुपर कंप्यूटर है या फिर ये जो सबसे पावरफुल कंप्यूटिंग सिस्टम है वो वहीं पर आपको देखने को मिलेगा। उसकी जो स्पीड है लगभग वो थाउजेंड पेटाफ्लॉप्स की आपको देखने को मिलेगी। जो इंडिया के पास में है उसका 6.8 पेटाफ्लॉप की स्पीड है, जबकि जो यूएसए में उसकी थाउजेंड पेटाफ्लॉप्स की स्पीड है। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि कितना ज़्यादा वो सुपर फास्ट होगा, कितनी बड़ी बड़ी कैलकुलेशंस होंगी उनको यहाँ पर वो सेकेंडों में सॉल्व कर सकता है।
क्लियर हो गया। अब सुपर कंप्यूटर्स के बारे में थोड़ी और बातें जानेंगे। देखो यहाँ पे इस आर्टिकल से कुछ रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन निकाल कर मैंने आपको स्क्रीन पर नीचे प्रोवाइड करवा दिए हैं, क्योंकि आपको Newspaper से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को निकाल कर नोट्स बनाने पड़ते हैं, तो वो नोट्स बनाने की टेंशन आपकी ख़त्म हो जाती है इस वीडियो से, क्योंकि सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, तो जो सुपर कंप्यूटर है ये आपको पता चल गया कौन सा कंप्यूटर होता है, पेटाफ्लॉप क्या होता है ये आप समझ चुके हो, फ्लॉप क्या होता है ये आप समझ चुके हो, है ना। यहाँ पे हम कंप्यूटर के प्रोसेसिंग परफॉर्मेंस, उसकी पावर की बात कर रहे होते हैं। सवाल यह है कि इन कंप्यूटर का यूज़ क्या होता है, कहाँ पे इस्तेमाल करते हैं। तो हमारा वेदर फोरकास्टिंग में, यानी कि जो हमारा मौसम है उसका अंदाज़ा लगाना, कैसा मौसम रहने वाला है, वेदर फोरकास्टिंग हो गई, साइंटिफिक रिसर्च हो गई, intelligence gathering, analysis, data mining, इन सब जगह में और भी कुछ प्रोसेसेस हो सकते हैं जहाँ पर हम इन सुपर कंप्यूटर्स का यूज़ करते हैं। दुनिया भर में कौन सा देश है जिसके पास में सबसे ज़्यादा सुपर कंप्यूटर हैं? वो है चाइना। चाइना के पास में सबसे ज़्यादा सुपर कंप्यूटर हैं और वो दुनिया में एक टॉप पोजीशन को मेंटेन करके रखा हुआ है लंबे समय से। चाइना के बाद सेकंड नंबर पर आता है यूएस, थर्ड नंबर पर है जापान, फोर्थ नंबर पर है फ्रांस, फिफ्थ नंबर पर जर्मनी, सिक्स नंबर पर नीदरलैंड, सेवन नंबर पर आयरलैंड और एट नंबर पर यूके। इंडिया का यहाँ पर कहीं नाम नहीं है क्योंकि इंडिया के पास में अभी सुपर कंप्यूटर की शुरुआत हुई है। तो इंडिया का जो पहला सुपर कंप्यूटर था वो था परम 8000, ये आपको पता ही होगा, कई बार मैं आपको इसके बारे में भी बता चुका हूँ परम 8000 के बारे में। ये भारत का पहला सुपर कंप्यूटर था, ठीक है। फिर उसके बाद हमने परम शिवाय, फिर फर्स्ट सुपर कंप्यूटर को यहाँ पर इंडिजीनियसली हम लोगों ने बनाया था, इसको आईआईटी बीएचयू में इंस्टॉल किया था। उसके बाद यहाँ पे परम शक्ति, परम ब्रह्मा, परम युक्ति, परम संकंक, उसके अलावा इस प्रकार से बहुत सारे और भी जो सुपर कंप्यूटर्स है वो बनाए गए, उनको आईआईटी कानपुर, फिर उसके बाद में बेंगलुरु, आईआईटी खड़गपुर, इन सब जगह पर इंस्टॉल किया गया। साल 2020 में परम सिद्धि एक सबसे ज़्यादा तगड़ी परफॉर्मेंस वाला कंप्यूटर आर्टिफिशियल जो इंटेलिजेंस सुपर कंप्यूटर है इसको भी तैयार किया गया था और इसकी जो रैंकिंग है वो बहुत अच्छी आई थी। मतलब साल 2020 में ना दुनिया के जो टॉप 500, टॉप 500 सबसे पावरफुल सुपर कंप्यूटर थे उसमें सिक्सटी सेकेंड नंबर था परम सिद्धि का। तो परम सिद्धि भी हमारे पास में है एक ऐसा सुपर कंप्यूटर जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल आपको देखने को मिलेगा। अब इसके लिए सरकार का पूरा एक मिशन भी है, ये भी आपने ध्यान में रखना है। मैं अलग से मिशन बता रहा हूँ क्योंकि ये भी एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बन सकता है। वो है नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन। 2015 में इस मिशन को लॉन्च किया गया था ताकि हम लोग जो हमारा सुपर कंप्यूटिंग वाला सिस्टम है, ये जो पूरा सेक्टर है, इसमें लोगों की जो कैपेसिटीज़ हैं, कैपेबिलिटीज़ हैं, वो यहाँ पर बढ़ावा दे सकें उसको, इसलिए यहाँ पर इस कंप्यूटिंग मिशन को लेकर आया गया था। ये नेशनल कंप्यूटिंग मिशन हमारी सरकार का जो विजन है डिजिटल इंडिया का, मेक इन इंडिया का इनिशिएटिव का जो विजन है, उसको यहाँ पे सपोर्ट करने में मदद करता है। एक बात और ध्यान रखना कि जो नेशनल कंप्यूटिंग मिशन है ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में आता है। देखो, जब डिपार्टमेंट पूछा जाएगा तो वो है department of science and tech, और जब मिनिस्ट्री पूछा जाएगा तो वो है ministry of electronics and information technology. ठीक है, तो इस डिपार्टमेंट में और इस मंत्रालय के अंडर में इस नेशनल कंप्यूटिंग मिशन को रखा गया है। इसको लागू कौन करता है? इसको लागू करने की ताकत है centre for development of advance computing, जिसको हम लोग सी डी ए सी के नाम से जानते हैं, जो कि पुणे में आपको ये देखने को मिलेगा।
क्लियर हो गया? चलो आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगले आर्टिकल को यहाँ पे आप देख पाओगे क्या बात की जा रही है, I N S V Tarini के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है। I N S V Tarini क्या है? यह है इंडियन नेवल सेलिंग वेसल, यानी कि जल यात्रा के लिए जो यहाँ पर जहाज़ का यूज़ करते हैं ना, वही वाला जहाज़ है I N S Tarini. तो अभी यहाँ पर ये जल यात्रा पे था, लगभग 188 दिन बाद, 188 डेज़ बाद यहाँ पर क्या है, ये गोवा में पहुँच चुका है। अपनी 188 दिन यानी 188 डेज़ का जो जल यात्रा है उसको कवर करने के बाद में ये गोवा के पोर्ट पर पहुँच गया है। इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। तो लगभग 17,000 नॉटिकल माइल्स का जो एरिया है वो यहाँ पर कवर किया गया इस जल यात्रा के दौरान। इसमें 6 क्रू मेंबर्स थे और वेमेन भी थी और यहाँ पर मैन भी थे, ठीक है। तो बेसिकली ये प्रकार की जो पूरी की पूरी जल यात्रा की गई है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है, ठीक है। तो अभी ये वापस आ चुके हैं I N S V Tarini के साथ, इस वजह से ये न्यूज़ में है। तो I N S Tarini क्या है समझेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि I N S Tarini जो है ना, ये दूसरी जल यात्रा वाली बोट है इंडियन नेवी के पास में। भारत की नेवी के पास में जल यात्रा पर जाने वाली बोटें भी हैं। तो एक तो है हमारे पास में I N S V Mehdi, कौन सा नाम है? मेहदी, और दूसरे का नाम है यहाँ पर तारिणी। तो आपसे क्वेश्चन बन जाए कि I N S Tarini recently news में था, ये क्या है? तो बता देना ये एक सेल बोट है, जल यात्रा के लिए यहाँ पर यूज़ की जाती है और ये सेल बोट हमारी इंडियन नेवी की है। आगे आते हैं ना वर्ल्ड सेक्शन पर आएंगे, देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। एक छोटा सा आर्टिकल इंपॉर्टेंट है और इस आर्टिकल को कह सकते हो ये वन डे एग्जामिनेशन के लिए भी रेलिवेंट है, आपसे डायरेक्टली सवाल बन सकता है। तो इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ हर साल यहाँ पर ये प्राइज़ दिया जाता है। तो अब की बार ये जो इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ है ये मिला है बुल्गारियन राइटर को। बुल्गारिया का यहाँ पर एक व्यक्ति हैं, उन्होंने यहाँ पर इस प्राइज़ को अब की बार जीता है, ठीक है। उनका नाम है जॉर्जी गोस्पोडिनोव, ये इनका नाम है। और इनके साथ में एक ट्रांसलेटर भी है जो कि अदर लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट करने का काम करेगा इनके बुक को। तो वो जो ट्रांसलेटर है उसका नाम है एंजेला रॉडल। क्योंकि यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है कि जो ये इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ दिया जाता है ये राइटर को भी दिया जाता है और ट्रांसलेटर को भी। प्राइज़ दे देंगे, अब राइटर और ट्रांसलेटर आपस में शेयर कर लेंगे इस चीज़ को, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर ट्रांसलेटर का भी काफ़ी बड़ा रोल है जिसकी वजह से यहाँ पर इस बुक को, इस पर्टिकुलर बुक को प्राइज़ मिलता है। तो ये जो किताब है वो कौन सी है? वो है टाइम शेल्टर। ध्यान रखना, आपसे क्वेश्चन बन सकता है वनडे एग्जामिनेशन के अंदर। टाइम शेल्टर एक कॉमिक नॉवल है, है ना। तो इसी के बेसिस पर कह सकते हो इनको ये इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ मिला है। अब इस प्राइज़ के बारे में कुछ रेलिवेंट फैक्ट्स हैं, कुछ तथ्य यहाँ पर आपको पता होना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी प्राइज़ को लेकर भी सवाल बन जाते हैं UPSC में। बाकी एग्जामिनेशन, बाकी एग्जाम्स में बनते ही बनते हैं, ये आपको पता ही होगा। तो इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ हर साल दिया जाता है एक सिंगल किताब के लिए, एक ऐसी किताब जिसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया जाता है और वो पब्लिश होती है यूके में, आयरलैंड में, ठीक है। तो ये जो इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ है इसकी शुरुआत 2005 में हुई थी। स्टार्टिंग में इसको मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज़ के नाम से जानते थे, बाद में इसको इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ के नाम से जाना जाने लगा। ये जो प्राइज़ है इसका मेन मकसद है क्या कि लोग जो है क्वालिटी फिक्शन को रीड करें, ज़्यादा रीड करें दुनिया भर में, क्योंकि अब इसका प्राइज़ मिला है तो कई सारे लोग यहाँ पर इस किताब को रीड करने वाले हैं, जो कि अगेन एक फिक्शन बुक आपको देखने को मिलेगी।
और जैसा मैंने बोला है, क्योंकि अब इस बुक को लिखा गया है, दूसरे व्यक्ति ने ट्रांसलेट किया है, तो ट्रांसलेटर का काम भी बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर माना जाता है। इस वजह से जो प्राइज़ मनी यहाँ पे दिया जाता है, लगभग फिफ्टी थाउजेंड पाउंड्स का प्राइज़ मनी दिया जाता है, तो इस प्राइज़ मनी को इक्वली डिवाइड कर दिया जाता है। फॉर एग्जांपल पच्चीस हज़ार पच्चीस हज़ार डिवाइड कर देंगे, पच्चीस हज़ार ऑथर को मिलेंगे और पच्चीस हज़ार यहाँ पर ट्रांसलेटर को ये प्राइज़ दिया जाएगा। अब इसमें कौन सी किताबें हैं जिसको ये प्राइज़ दिया जाता है, तो कोई भी नॉवल हो सकती है या शॉर्ट स्टोरीज़ का कलेक्शन हो सकता है। नॉवल या शॉर्ट स्टोरीज़ का कलेक्शन, वो सारी की सारी इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ के लिए एलिजिबल मानी जाती हैं। आगे आते हैं। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल में मेंशन किया गया है जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है, इन्होंने यहाँ पर जो ऑनलाइन गेमिंग वाली कंपनीज़ हैं, है ना, तो उनके ऊपर छापा मारा है। बोला जा रहा है कि उन गेमिंग कंपनीज़ ने कहीं ना कहीं फेमा एक्ट का वॉयलेशन किया है। फेमा एक्ट का मतलब है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, यानी कि फॉरेन एक्सचेंज का कोई मामला होगा उसमें घोटाला किया है, है ना, तो पैसों की इधर उधरी की गई है, जिसकी वजह से जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है इन्होंने यहाँ पर छापा मारा है इन गेमिंग कंपनीज़ के ऊपर। तो ऐसा यहाँ पर बोला गया, ठीक है। अब वो जो गेमिंग कंपनीज़ हैं वो उनकी कंपनीज़ की वेबसाइट्स हैं, लोकेशंस जो हैं वो लगभग दिल्ली का है, गुजरात का है, महाराष्ट्र का, मध्य प्रदेश का, आंध्र प्रदेश का आपको लोकेशन देखने को मिलेगा। शक था स्टार्टिंग में कि कहीं ना कहीं इन्होंने इस फेमा एक्ट का वॉयलेशन किया है, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट का वॉयलेशन किया है, लगभग चार हज़ार करोड़ रुपए का कोई ना कोई घोटाला हुआ है, है ना। तो इसी वजह से एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने लगभग 55 जो बैंक अकाउंट हैं जिन पे शक था उसको यहाँ पर बंद कर दिया है। बंद बंद क्या कर दिया, उनको फ्रोज कर दिया, फ्रोजन कर दिया है, ठीक है, फ्रीज कर दिया, उन अकाउंट्स को वहीं पर रोक दिया गया है। अब उससे ना तो यहाँ पे वो जो पैसा है उस अकाउंट से कहीं पर जा पाएगा, ना विदेश में जा पाएगा, ना आ पाएगा, है ना। तो ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। जबकि बोला जा रहा है ग्यारह और जगह आपको देखने को मिलेंगी दिल्ली के अंदर में, जहाँ पर अगेन वहाँ पर भी इन्वेस्टिगेशन किया गया है, देखा गया है। उसके अलावा गुजरात के अंदर में चार जगह हैं, मध्य प्रदेश में दो जगह हैं, एक जगह अंदर आंध्र प्रदेश के अंदर में है, वहाँ सभी जगह पर छापा मारा गया है और पाया गया है कि कहीं ना कहीं पैसे की गड़बड़ी हुई है, फेमा वॉयलेशन हुआ है, इन कंपनीज़ ने किया है। इस वजह से यहाँ पर ईडी ने ये पूरा का पूरा जो रेड है वो मारा है। अब एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट होता क्या है, थोड़ा सा इसके बारे में जानेंगे। ईडी क्या होता है, एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है ये, बस खाली आर्टिकल तो एक बहाना हो गया, एक न्यूज़ हो गई, क्योंकि एग्जामिनेशन में ये चीज़ें नहीं पूछी जाएंगी कि हाँ कौन सी गेमिंग कंपनी है या कौन किसके लिए यहाँ पर ईडी ने काम किया। ईडी अक्सर न्यूज़ में बना रहता है। करना क्या होता है, आपने पॉलिटी की किताब से इसके बारे में पढ़ना है, क्योंकि आपको एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट बॉडी के बारे में वहीं पर जानकारी मिल जाती है। तो ईडी क्या है, डायरेक्टरेट ऑफ एनफोर्समेंट एक इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, और अगर हम लोग बात करें तो फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है। पैसों से संबंधित जहां पर भी घोटाले होते हैं वहां पर ईडी आता है। ईडी कौन से डिपार्टमेंट के अंडर में काम करता है, डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंदर में। और मिनिस्ट्री कौन सी है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। दो चीज़ें हैं, डिपार्टमेंट और मिनिस्ट्री। जब पूछा जाएगा डिपार्टमेंट तो डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू, जब पूछा जाएगा मिनिस्ट्री तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, ठीक है। तो बात थी यहाँ पर एक मई 1956 की।
एक मई 1956 को एनफोर्समेंट यूनिट को तैयार किया गया था और स्टार्टिंग में इसको एनफोर्समेंट यूनिट के नाम से जानते थे, लेकिन अगले साल 1957 में इसका नाम बदलकर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट रख दिया गया था। ठीक है, अब एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट दो प्रकार के कानून को फॉलो करके अपना काम करता है। पहला है फेमा, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट, ठीक है, एक्ट। ये 1999 का एक्ट है, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट। तो जो भी यहाँ पे फॉरेन एक्सचेंज के इश्यूज़ हैं उसको यहाँ पर टैकल करने के लिए जो पावर्स है हमारी वो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के पास में है। जो दूसरा यहाँ पे एक्ट है वो है PMLA, that is prevention of money laundering act. इस वाले इस वाले एक्ट के अंदर में जो केसेस निकल कर आते हैं वो भी यहाँ पर हमारा एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ही हैंडल करता है। तो PMLA क्या है? Prevention of money laundering act. नाम से पता चल रहा है मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए यहाँ पर इस कानून को लेकर आया गया है। मनी लॉन्ड्रिंग मतलब क्या होता है कि जो आपका ब्लैक मनी होता है उस ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट करने की कोशिश की जाती है, ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट कर दिया जाता है, आप ऐसा भी कह सकते हो। पैसा कमाया इलीगल तरीके से, आपने उसे वाइट मनी में कन्वर्ट कर दिया, दिखा दिया है कि हाँ ये लीगल मनी है, तो वो मनी लॉन्ड्रिंग कहलाता है। उस प्रकार की चीज़ों को रोकने के लिए ये एक्ट है और इस एक्ट के प्रति काम करने वाली बॉडी कौन सी है, वो है एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। सिंपल हो गया। चलो आते हैं अगले आर्टिकल पर। अब दोस्तों यहाँ पर ये आर्टिकल है, इसको आप जीएस पेपर नंबर थ्री इकोनॉमी वाले सेक्शन से लिंक कर पाओगे। कुछ भी खास नहीं है। खास मतलब क्या नहीं है, यहाँ पे ना आरबीआई के जो गवर्नर है हमारे शक्तिकांता दास जी, उनका कहना यह है कि साल 2023 के अंदर में जो हमारा ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट की ग्रोथ है इंडिया की, वो लगभग सात परसेंट को क्रॉस कर जाएगी, ऐसा इनका कहना है। ठीक है, अब इसमें कुछ भी चीज़ नहीं है क्योंकि यहाँ पर ये कह रहे हैं कि आने वाले समय में हमारी इकोनॉमी सेवन परसेंट से ज़्यादा ग्रो करती हुई नज़र आएगी और जो दूसरे इंटरनेशनल बॉडीज़ हैं वो यहाँ पर बदल देती हैं, वो कम दिखाती हैं, सब यहाँ पे अपने साइड से एक अंदाज़ा लगाकर बता रहे हैं। ये बात आपने ध्यान में रखनी है। तो इकोनॉमी के अंदर में जो ये नंबर्स होते हैं ना, इन नंबर्स पे कभी भी ध्यान नहीं देना होता है, क्योंकि हो सकता है कि अभी सिचुएशन बदल जाए, जिसकी वजह से यहाँ पर आरबीआई के जो गवर्नर हैं वो वापस यहाँ पर इसको रिवाइज़ कर दें, बता दें नहीं इतने परसेंट से नहीं इतने परसेंट से यहाँ पर इकोनॉमी ग्रो करेगी। बात क्लियर हो गई, समझ रहे हो इस बात को? तो ऐसे वाले आर्टिकल्स के ऊपर जैसे हर महीने आता है कि भाई पिछले महीने इतनी महंगाई थी, ऐसे आर्टिकल को हमेशा स्किप करना होता है, वो नहीं पढ़ना होता कितनी महंगाई है कितना कुछ है, क्योंकि इकोनॉमी में जो कॉन्सेप्ट है वो पूछे जाते हैं। ये तो आपने खबर देख ली, अब इस पूरी खबर में सिर्फ जीडीपी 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 के बारे में डिस्कशन किया गया है, तो एट द लास्ट आपने यही नहीं पता होगा जीडीपी क्या है, तो बात ही खत्म है। तो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट हमारी ओवरऑल इकोनॉमी होती है। अगर मैं जीडीपी का सिंपल से अगर मैं फॉर्मूला बताऊं आपकी किताब के हिसाब से, अगर आपको याद करना है तो C plus I plus G plus X minus M, simple सा फॉर्मूला अब यहाँ पे इसको लिख लो। अब इसका मतलब क्या है, सी से कंजम्पशन हो गया, आई से इन्वेस्टमेंट हो गया, जी से गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर सरकार के खर्चे, फिर X minus M export minus import आप इसको कर लो, यानी कि जो भी आपका नेट वाला डेटा निकल कर आएगा। यानी देश में कंजम्पशन कितना है, इन्वेस्टमेंट कितना हो रहा है, सरकारी खर्चे कितने हो रहे हैं, एक्सपोर्ट कितना हो रहा है, इंपोर्ट कितना हो रहा है।
इन सबको कैलकुलेट करके जो भी आपका डेटा निकलेगा, कंजम्पशन आपने काउंट कर लिया, इन्वेस्टमेंट काउंट कर लिया, सरकारी खर्चे, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट में आपका जो भी मतलब व्यापार जितना हुआ है देश का वो काउंट कर लिया। इससे पता चलता है कि देश की ग्रोथ क्या हुई है। ठीक है, इसी को हम लोग यहाँ पर जीडीपी बोलते हैं। जीडीपी का एक सिंपल सा फॉर्मूला है, इससे आसान फॉर्मूला कोई हो ही नहीं सकता। ठीक है, आगे आते हैं और चलते हम लोग अपनी पहले अपने Editorial Discussion पर। दोस्तों एडिटोरियल में दो इंपॉर्टेंट इश्यूज़ को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहला एडिटोरियल आपको यहाँ पर ये देखने को मिलता है, देखो ऊपर वाला एडिटोरियल बिल्कुल बेकार है, आप गलती से भी यहाँ पर इसको मत पढ़ना। यहाँ पे कर्नाटका के इलेक्शंस के बारे में चर्चा की जा रही है, फिर उसके अलावा बीजेपी के लिए और लेसन्स बचे हुए हैं, तो आपने ऐसे आर्टिकल, ये पॉलिटिक्स वाले आर्टिकल नहीं पढ़ने होते हैं, कभी भी एग्जामिनेशन में सवाल नहीं बनता है और हमेशा आपको स्ट्रांगली अवॉइड करने होते हैं ये वाले आर्टिकल। ठीक है, तो करना क्या है, अपने के लिए ये वाला आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर थोड़ा ज़्यादा फोकस करेंगे। यहाँ पे इस वाले आर्टिकल में जो राइटर है वो है महेश, महेश सचदेव। इनका कहना क्या है कि जो सऊदी अरब है ना, ये सऊदी अरब लीडर बनता जा रहा है धीरे धीरे, अपनी जो पकड़ है वो यहाँ पर पूरे वेस्ट एशिया में बढ़ाता जा रहा है। और वो कैसे, वो यहाँ पर इन्होंने समझाया है। इंडिया क्या कर सकता है इसमें, वो यहाँ पर ये बताते हैं। सब कुछ डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले हमारे पास में आपको पता होगा Editorial Discussion से पहले एक मेंस का क्वेश्चन लेते हैं। तो आज का मेंस का क्वेश्चन क्या है, फटाफट उसको देखने वाले हैं। तो कल दोस्तों मैंने आपको एक एडिटोरियल पढ़ाया था, याद होगा ब्रिक्स के बारे में, है ना। कल ही मैंने आपको एक एडिटोरियल पढ़ाया था जहाँ पे मैंने बताया था कि जो ब्रिक्स ग्रुप है हमारा, यानी Brazil, Russia, India, China, South Africa का जो ग्रुप है, इसके अंदर पावरफुल चीज़ें क्या हैं, इसके अचीवमेंट्स क्या हैं, प्लस अभी ये क्या-क्या परेशानियाँ फेस कर रहा है, दुनिया भर की कंट्रीज इसको ज्वाइन करना चाहती हैं, सब पढ़ाया था, याद आ रहा होगा। कल ही पढ़ाया है, आपने नहीं पढ़ाया तो कल का वीडियो ओपन करो और कल वाला Editorial Discussion को ओपन करके आप उस आर्टिकल को एक बार सुनो अच्छे से, उसके बाद आज का मेंस का क्वेश्चन अटैम्प्ट करना। ये ऑल्सो से नीचे हो गया है, बस इसके आगे आ जाएगा। क्वेश्चन क्या है, what is the progress of BRICS so far. जो ये ब्रिक्स ग्रुप है इसका अभी तक का कितना प्रोग्रेस हुआ है ये आपने समझाना है। दूसरा, also discuss the challenges before BRICS. जो हमारा पूरा ब्रिक्स ग्रुप है इसके, इसके लेकर क्या क्या, इसके सामने क्या क्या चुनौतियां हैं वो आपने यहाँ पर समझानी है। ठीक है, और दोस्तों मैं आपको बता दूं, क्योंकि हमारे जीएस पेपर नंबर टू में इंटरनेशनल रिलेशन का टॉपिक आता है और जीएस पेपर नंबर टू में सवाल बनेगा, तो यहाँ पर इसको अटैम्प्ट करना ही करना है। थोड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आप थोड़ा इंटरेस्टिंग वे में अपने जो पॉइंट ऑफ व्यूज़ है वो लिख सकते हो। हिंदी में रीड कर देता हूँ। अब तक जो ये ब्रिक्स ग्रुप है इसकी प्रगति क्या हुई है या आपने समझाना है क्या प्रोग्रेस हुई है। दूसरा, ब्रिक्स के सामने चुनौतियाँ क्या हैं वो भी आपने यहाँ पर आज चर्चा में दिखानी है। ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखना और आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group, full form लिखोगे मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा जहाँ पर फिफ्टी नाइन थाउजेंड से ज़्यादा लोग ऑलरेडी जुड़ चुके हैं।
आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़कर अपने आंसर्स को सबमिट कर सकते हो। अपने आंसर को जब आप सबमिट करोगे तो एक छोटा सा काम और करना, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे तो बहुत सारे फ़ायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हो। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हो कि यहाँ यहाँ पर आपको सुधार की आवश्यकता है। ठीक है, तो इस प्रकार से कोऑपरेटिव वे में वो ग्रुप चल रहा है, आप भी ज़रूर से एक बार उसका हिस्सा बन सकते हो। चलो, हमारे पास में एक एडिटोरियल तो यह है, दूसरा एडिटोरियल है इंडियन एक्सप्रेस का। वो यहाँ पर एक्सप्लेन सेक्शन पर पब्लिश हुआ है कि कैसे यूक्रेन और रशिया की वजह से इंडिया में जो सनफ्लावर ऑयल का कंजम्पशन है इसके ऊपर असर पड़ा है। तो यहाँ पर इस एडिटोरियल को लिखा गया है हरीश दामोदरन साहब के थ्रू। समझेंगे इनके क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं। पहले इसी आर्टिकल को कवर करेंगे क्योंकि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं आपको बता दूं upsc यहाँ से पहले सवाल पूछ चुका है, वो सवाल भी आगे दिखाऊंगा मैं। तो बस स्क्रीन पर नीचे देखते हुए चलना, चीज़ें आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आती हुई चलेंगी। ठीक है, हम बात करें एडिबल ऑयल्स की। एडिबल ऑयल मतलब जो खाने वाला तेल होता है जिसका हम लोग कुकिंग में यूज़ करते हैं। तो एडिबल ऑयल को लेकर पिछले दो से तीन सालों में काफ़ी बवाल हुआ। अब बवाल क्या हुआ, कहने का मतलब है दुनिया भर में हम देख रहे थे इस वेजिटेबल ऑयल की जिसका सब्जियों में यूज़ किया जाता है उस तेल का जो दाम है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ गया। बहुत तेज़ी से यहाँ पर उसके प्राइस इंक्रीज़ होते हुए नजर आए। पहले तो कोविड नाइन्टीन की वजह से काम हुआ, दूसरा यहाँ पे रशिया ने यूक्रेन के ऊपर अटैक कर दिया, उसकी वजह से भी जो इंटरनेशनल लेवल है वहाँ पर इन तेल के दाम बढ़ते हुए नज़र आ गए। ठीक है, जो हमारा कुकिंग के अंदर में खाने बनाने के लिए तेल का यूज़ किया जाता है, मैं उस तेल की बात कर रहा हूँ। अब यहाँ पर एडिबल ऑयल के जो प्राइसेस हैं वो इतनी तेज़ी से ऊपर नीचे होते चले गए, इसके पीछे के फैक्टर्स क्या क्या हैं। सबसे पहला फैक्टर और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है रशिया यूक्रेन का वॉर। पिछले साल की बात है, रशिया ने यूक्रेन के ऊपर अटैक किया और वो अटैक अभी तक यहाँ पर इस प्रकार का जो ये वॉर है वो जारी है। इसकी वजह से दुनिया भर में जो ऑयल सीड का सप्लाई है वो रुक गया, क्योंकि ब्लैक सी भी वहीं पर पड़ता है और रशिया यूक्रेन, अच्छा हम रशिया यूक्रेन के ऊपर इतना जोर क्यों दे रहे हैं, क्योंकि मैं आपको बताऊं दुनिया भर में जितना भी खाने वाला तेल है ना उसमें 58% का प्रोडक्शन दुनिया भर के लिए 58% का प्रोडक्शन यूक्रेन और रशिया कर रहे हैं। ये दोनों देशों में खाने वाला तेल का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है और यही दोनों आपस में भिड़ गए। अब जब भिड़ गए तो जो भी यहाँ पर व्यापार वगैरह वो हो नहीं पा रहा था, इंटरनेशनल मार्केट में तेल आ ही नहीं पा रहा था, जिसकी वजह से जो प्राइसेस हैं, क्योंकि डिमांड बड़ी पड़ी है, सप्लाई है ही नहीं, प्रोडक्शन नहीं हो रहा है, तो जिसकी वजह से जो हमारे प्राइसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए। हमने ये देखा 2021-22 में पूरा साल ऐसे ही निकल गया है ना। और उसके बाद में क्योंकि जो ब्लैक सी है ना वहीं पर आपको देखने को मिलेगा बीच में, मैं मैप लाना भूल गया हूँ दोस्तों, थोड़ा सा इमेजिन कर लेना साथ ही साथ में चीज़ों को। वहीं पर रशिया यूक्रेन के नीचे जस्ट ब्लैक सी आपको देखने को मिलेगा। तो ब्लैक सी में भी यहाँ पर जो व्यापार वगैरह है वो सब बंद हो गया था रशिया यूक्रेन की वॉर की वजह से। तो बाद में धीरे धीरे करके मामला हमने सुलझाया। इस सिचुएशन को सुलझाने के लिए ब्लैक सी ग्रेन इनिशिएटिव को स्टार्ट किया गया। अब ये जो अग्रीमेंट है ये रशिया यूक्रेन ने किया। इस अग्रीमेंट के माध्यम से बोला गया कि बिल्कुल ब्लैक सी के अंदर से जहाज़ निकल जाएगा तेल का, ठीक है, अब वो जो जहाज़ निकलेगा ना तेल का, उस पर कोई ये जो कंट्रीज़ है वो अटैक नहीं करेंगे। रशिया यहाँ पर यूक्रेन के जहाज़ के ऊपर अटैक नहीं करेगा। वो तेल है और वो मार्केट तक पहुँचाना ज़रूरी है, ठीक है। तो उस प्रकार का यहाँ पे अग्रीमेंट हुआ जिसकी वजह से ये तेल इंटरनेशनल मार्केट में आना स्टार्ट हुआ। और सनफ्लावर ऑयल का इंटरनेशनल मार्केट में आते ही आप कह सकते हो जो दाम है वो थोड़ा सा नॉर्मलाइज होना स्टार्ट हो गया, प्राइसेस नॉर्मल होने स्टार्ट हो गए। तो ऐसा यहाँ पर राइटर ने बताया कि एग्जैक्टली ये सारा सिनेरियो पिछले एक साल में हुआ है। अब उसके बाद इसमें इंडिया के लिए क्या चीज़ें निकल कर आती हैं। अब देखो प्राइस थोड़े थोड़े नॉर्मल हो रहे हैं तो भारत के लिए अच्छी बात है, क्योंकि भारत जो ये सनफ्लावर ऑयल होता है ना, सूरजमुखी का जो तेल है, वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्ट करता है, हम मंगाते हैं। इंडिया में प्रोडक्शन पता है होता है तेल का, लेकिन जितना प्रोडक्शन होता है वो सारा का सारा हम कंज्यूम कर लेते हैं, सारा तेल खा लिया जाता है इंडिया में। उसके बाद हमारी डिमांड तो बहुत ज़्यादा है, तो हम लोग बाहर विदेशों से तेल को मंगाते हैं, रशिया यूक्रेन से भी तेल को मंगाया जा रहा है। तो जो सनफ्लावर ऑयल का इम्पोर्ट इंडिया में काफ़ी ज़्यादा होता है, इसकी वजह से इसके दाम इंटरनेशनल मार्केट में कम ही होना हमारे लिए अच्छा है। जब जब इंटरनेशनल लेवल पर इसके दाम बढ़ेंगे तब तब हमें महंगा खरीदना पड़ेगा और हमारे देश में भी जो महंगाई है तेल को लेकर वो ज़्यादा देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये इंडिया के लिए अच्छी बात है कि हाँ जो कॉस्ट है वो थोड़ी सी कम होती हुई नज़र आ रही है। दूसरा, जो हमारे कंज्यूमर्स है उनके ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि जब जब तेल के दाम बढ़ेंगे तब तब जो हमारे देश के लोग हैं या फिर रेस्टोरेंट्स हैं या जो कैंटीन है वो क्या करेंगे, वो सस्ते तेल का यूज़ करना स्टार्ट कर देंगे, सोयाबीन ऑयल का यूज़ करेंगे, लोकल कोई तेल है उसका यूज़ करना स्टार्ट कर देंगे। तो इस वजह से जो ये इम्पोर्ट फ्लोज़ हैं या फिर कह सकते हो जो दाम है ये कम ही होना अच्छा है। अगर दाम कम है बाहर विदेशी में इन तेल के, तो कहीं ना कहीं इसका जो कंजम्पशन है वो हम इंडिया में बढ़िया तरीके से कर सकते हैं। नहीं तो फिर अगर इंटरनेशनल लेवल पर दाम बढ़ेंगे तो इसका इम्पैक्ट डायरेक्टली भारत के कंज्यूमर्स के ऊपर पड़ता है। फिर एक और चीज़ है मार्केट एक्सपेंशन। इंडिया में आप देख पाओगे जो सनफ्लावर ऑयल होता है ना, ये लंबे समय से कर्नाटका, तेलंगाना और महाराष्ट्र, ये तीन स्टेट्स हैं, साउथ के स्टेट्स हैं, यहीं पर सबसे ज़्यादा ग्रो किया जा रहा है। लगभग सत्तर परसेंट, सेवेंटी परसेंट जो हमारे देश का सनफ्लावर ऑयल का कंजम्पशन है, कंजम्पशन की बात कर रहा हूँ, वो भी साउथ स्टेट्स में ही होता है। महाराष्ट्र के अंदर दस से पंद्रह परसेंट का, उसके अलावा बाकी सारे सदर्न स्टेट्स में आप देख पाओगे तेल का कंजम्पशन सबसे ज़्यादा है। तो इनके ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा अगर यहाँ पे इंटरनेशनल लेवल में चीज़ें ख़राब होंगी तो। उसके बाद यहाँ पर एक और चीज़ बताई गई है, मीटिंग द डिमांड. मतलब पिछले दस सालों की अगर हम बात करें तो इंडिया में जो सनफ्लावर ऑयल का प्रोडक्शन है, डोमेस्टिक प्रोडक्शन हमारे देश के अंदर में, वो काफ़ी तेज़ी से कम हुआ है। उसमें डिक्लाइनिंग प्रोसेस हम लोगों ने देखा है। और इस चक्कर में क्योंकि हमने अपने देश में उगाना बंद कर दिया, कम कर दिया, तो इस वजह से हम दूसरे देशों के ऊपर यानी बाहर विदेशों में डिपेंडेंसी हमारी जो है वो बढ़ चुकी है। हम दूसरे देशों से ये जो तेल है वो मंगा रहे हैं अपने देश के अंदर में। तो ये जो डोमेस्टिक प्रोडक्शन है, हमारे देश का प्रोडक्शन डिक्लाइन हुआ, तो हमने बाहर दूसरी कंट्री से सनफ्लावर ऑयल को मंगाना स्टार्ट कर दिया। और इससे कहीं ना कहीं जो हमारा कह सकते हो डिमांड है वो काफ़ी ज़्यादा है, और अगर इंटरनेशनल लेवल पर ये प्रॉब्लम्स होंगे तो हमारे देश में जो डिमांड है वो पूरी नहीं हो पाएंगी, ठीक है। तो ये भी यानी इंडिया के ऊपर इस प्रकार से इम्पैक्ट पड़ सकता है इंटरनेशनल लेवल पर अगर कोई भी चेंजेस होते हैं ऑयल प्राइसेस में उसका।
क्लियर हो गया। अब मैं आपको थोड़ा सा अलग से डेटा देता हूँ। यहाँ पे राइटर बोलते हैं कि भारत में जो कुकिंग ऑयल है उसका कंजम्पशन का सिनेरियो क्या है, मतलब ऐसे क्या हालात हो गए कि हम इतना ज़्यादा डिपेंडेंट हैं, हमें टेंशन है कि बाहर कोई चेंज नहीं होने चाहिए, अगर बाहर कोई दाम में चेंज होता है तो भारत के ऊपर असर बहुत बड़ा पड़ेगा, ऐसा क्या सिनेरियो है। देखो, क्योंकि इंडिया का जो कंजम्पशन है तेल का, खाने वाले तेल का, वो लगभग 23.5 से लेकर 24 मिलियन टन्स के आसपास का है। 23 से लेकर 24 मिलियन टन हर साल इंडिया में जो ये खाने वाला तेल है वो यूज़ किया जाता है, जिसमें से, अब ध्यान से सुनना, जिसमें से 13 से लेकर 14, 13 से 14 मिलियन टन केवल और केवल इंपोर्ट किया जाता है। ये देख सकते हो डिपेंडेंसी, मतलब प्रोडक्शन केवल 9-10 मिलियन टन ही हो रहा है, बाकी 13-14 मिलियन टन हम बाहर विदेशों से इस तेल को मंगा सक मंगाते हैं हर साल, जिसमें से सनफ्लावर चौथे नंबर पर आने वाला सबसे ज़्यादा खाया जाने वाला तेल है। ठीक है, और सबसे ज़्यादा कौन सा तेल इंडिया में खाया जाता है? पाम ऑयल। पाम ऑयल सबसे ज़्यादा खाया जाता है, 8 से लेकर 8.5 मिलियन टन्स के आसपास यहाँ पर कंजम्पशन है इंडिया में हर साल। फिर सेकंड नंबर पर सोयाबीन ऑयल, थर्ड नंबर पर मस्टर्ड ऑयल और फोर्थ नंबर पर आता है सनफ्लावर ऑयल। तो सनफ्लावर ऑयल और पाम ऑयल दोनों के दोनों का जो डोमेस्टिक प्रोडक्शन इंडिया में पहले हम उगाते थे, बट ये कम हो चुका है। इसी के लिए सरकार ने यहाँ पर एक कदम उठाया है जो कि बिल्कुल सही तरीका है। जो हमारे राइटर हैं वो इस कदम को यहाँ पर सपोर्ट भी करते हैं कि सरकार का ये जो इनिशिएटिव है इसको तेज़ी से बढ़ावा देना चाहिए। वो इनिशिएटिव कौन सा है मैं आपको ये बताता हूँ। सरकार ने एक मिशन लॉन्च किया है, national mission on edible oil. इस मिशन का मेन मकसद क्या है, ये बेसिकली ध्यान रखना सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम का मतलब है केंद्र सरकार राज्य सरकार दोनों मिलकर इस स्कीम को लागू करेंगी। तो इस स्कीम को यहाँ पर इंप्लीमेंट किया जा रहा है अंडमान एंड निकोबार के नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में। ठीक है, सॉरी नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन हमारा अलग है, इंडिया का जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है, है ना, जो असम मेघालय वो वाला है, उसके अलावा अंडमान निकोबार आइलैंड्स, इन दोनों ही मेन पोर्शंस के ऊपर फोकस किया जाएगा। यहाँ पर हम क्या करेंगे, पाम ऑयल का प्रोडक्शन बढ़ाएंगे। ठीक है, हमारा मेन मकसद है कि 2025-26 तक हम क्या करें, इन दोनों एरियाज़ में 6.5 लाख हेक्टेयर की ज़मीन पर पाम ऑयल का प्रोडक्शन करें। ये हमारा मिशन है और जो कि होना भी चाहिए इसी वजह से, क्योंकि इस मिशन को हम थोड़ा सा बढ़ावा देंगे, प्रॉपर सपोर्ट मिलेगा, तभी हमारी जो डिपेंडेंसी है दूसरे देशों के ऊपर वो ख़त्म हो सकेगी। ये राइटर का कॉन्सेप्ट है। अब देखो ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट तो था, UPSC ने साल 2018 में यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा था, इसी आर्टिकल से रिलेटेड मैं आपको दिखाता हूँ। क्वेश्चन क्या है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट कि जो क्वालिटी है इंपोर्टेड एडिबल ऑयल की, यानी सॉरी क्वांटिटी जो है, यानी जो हम विदेशों से तेल मंगाते हैं, खाने वाला तेल मंगाते हैं, उसकी जो क्वांटिटी है वो हमारे देश के प्रोडक्शन से ज़्यादा है पिछले पाँच सालों में। क्या ये सही बात है? हाँ बिल्कुल सही बात है, हमने तो इवन पिछले दस सालों में देखा है।
कि हमारे देश में जितना तेल का उत्पादन हो रहा है उससे ज़्यादा हम मंगाते हैं, तो ये वाला स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है। दूसरा स्टेटमेंट देखते हैं। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो सरकार है वो कोई भी यहाँ पर कस्टम ड्यूटी, कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस इस इम्पोर्टेड एडिबल ऑयल के ऊपर नहीं लगाती है एज अ स्पेशल केस। ऐसा कुछ भी नहीं है, यहाँ पर भी कस्टम ड्यूटीज़ लगाई जा सकती हैं, आपने पता होना चाहिए, है ना, कोई भी चार्जेस लगाए जा सकते हैं। तो हमारा सेकंड स्टेटमेंट गलत है, पहला स्टेटमेंट आपको बिल्कुल सही देखने को मिलेगा, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A one only. ठीक है, तो ये था यहाँ पर हमारा क्वेश्चन, क्लियर हो गया, मज़ा आ गया, अच्छे से क्लियर हुआ। चलो आते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट एडिटोरियल की तरफ। अगला एडिटोरियल है a middle kingdom dawns on India's west. मतलब क्या है समझते हैं। देखो राइटर बोलते हैं कि हाल ही में बत्तीसवां कौन सा थर्टी सेकेंड अरब लीग समिट होता है। कहाँ पे होता है? सऊदी अरेबिया के जेदाह में ये समिट किया जाता है। ठीक है, ये जो समिट है यूनिक था, अलग अलग तरीके से आप देखोगे काफ़ी यूनिक था। बारह साल बाद जो ये बाईस अरब स्टेट्स हैं, अरब कंट्रीज़ हैं, ये साथ में इकट्ठी हुई थी। और इनमें से यहाँ पर कह सकते हो कि एक अच्छी चीज़ ये भी होती है कि जो सीरिया है वो सीरिया यहाँ पर इसमें एडमिट हो जाता है, सीरिया को वापस से इस अरब लीग में ऐड कर लिया जाता है। मैं आपको इसके बारे में पढ़ा चुका हूँ। ये रिसेंटली यहाँ पर ये सारा का सारा चीज़ें हुई हैं, ये सारी की सारी मीटिंग हुई है सऊदी अरेबिया के अंदर में। लेकिन यहाँ पर ये जो समिट हुआ है, इस समिट के बाद में आप कह सकते हो काफ़ी सारे पॉइंट्स के ऊपर फोकस किया गया है। इस समिट के दौरान कह सकते हो जो प्रो पैलेस्टाइन एजेंडा है वो चलाया गया। अब आपको पता होगा प्रो पैलेस्टाइन क्या है, इसराइल और पैलेस्टीन आपने सुना होगा, है ना। तो पैलेस्टीन जो है उसको कब्जा कब्जा कर इसराइल जो है पूरी तरह से बस चुका है। आज के समय पर पैलेस्टीन बहुत कम एरिया में एग्जिस्ट करता है, वो वेस्ट बैंक कहलाता है, है ना, वेस्ट बैंक या गाज़ा पट्टी वाला एरिया कहलाता है। वहाँ पे बहुत कम मात्रा में पैलेस्टीनियंस रह रहे हैं। तो कहीं ना कहीं लोगों का सपोर्ट है प्रो पैलेस्टीन के प्रति, इसराइल के खिलाफ यहाँ पे खड़े हुए हैं ये अरब कंट्रीज़। और इसराइल का नाम मेंशन नहीं किया है, लेकिन यहाँ पर कह सकते हो प्रो पैलेस्टीन एजेंडा हमने देखा है इस समिट के अंदर, ऐसा कह सकते हो। क्योंकि आपको पता है ज़्यादातर जो अरब कंट्रीज़ है ना वो इसराइल को सपोर्ट नहीं करती हैं। इसराइल एक ऐसा देश है, उनको कहा जाता है कि वो कब्जा करके बसा हुआ है, तो बहुत कम ही दुनिया भर के देश हैं जो कि इसराइल को एक देश की मान्यता देते हैं। ठीक है, तो इसमें भी अरब कंट्रीज़ भी बहुत सारी हैं जो कि अभी इसराइल को एज अ कंट्री एक्सेप्ट नहीं करती हैं। बहुत कम ही कंट्रीज़ हैं वो अब्राहम अकॉर्ड के माध्यम से यहाँ पे कह सकते हो काफ़ी देश साथ में इकट्ठे हुआ है जिन्होंने यहाँ पर इसराइल को एक देश का मान्यता दी, एक देश का रिकग्निशन दिया। अभी भी लेकिन कई सारे अरब कंट्रीज़ जिन्होंने रिकग्निशन नहीं दिया है, ये बात आपने ध्यान में रखनी है। तो बोला गया कि भैया अरब को लेकर ये मीटिंग हुई, अरब लीग हुई, अरब कंट्रीज़ का डिस्कशन हुआ था, लेकिन कोई भी अरब इशू की बात ही नहीं की गई। मतलब अरब कंट्रीज़ को लेकर जो विवाद था उसका कोई भी डिस्कशन इस मीटिंग में हुआ ही नहीं। केवल यूक्रेन, ऑयल मार्केट, इन सब चीज़ों को लेकर ही यहाँ पर थोड़ा सा डिस्कशन हुआ, उसके अलावा किसी चीज़ का डिस्कशन नहीं हुआ।
तो इसके बेसिस पर जो हमारे राइटर हैं ना, वो सऊदी अरेबिया के एंगल के बारे में समझाते हैं। इनका कहना यह है कि जो सऊदी अरेबिया का जो एमरजेंस है, सऊदी अरेबिया जिस तरीके से ग्रो कर रहा है, ये कहीं ना कहीं पूरी अरब की दुनिया में एक मीडिएटर का काम कर रहा है, ठीक है, मध्यस्थ का काम कर रहा है, बीच में मामले को सुलझाने का काम कर रहा है। और इंडिया को भी यहाँ पर कुछ इस प्रकार की जो ये स्ट्रैटेजी यहाँ पर सऊदी अरेबिया चल रहा है, इसके साथ में मिल जाना चाहिए। राइटर बोलते हैं कि सऊदी अरेबिया जो है अभी जो प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान है इनके अंडर में है। प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान का रूल आपको सऊदी अरेबिया में देखने को मिलेगा। और अभी यहाँ पर इन्हीं रूल के अंडर में आपको पता होगा चाइना ने सऊदी अरेबिया और ईरान के जो रिलेशन है वो नॉर्मल करवा दिए हैं। 45 साल तक कह सकते हो सऊदी अरेबिया और ईरान आपस में भिड़ते रहे और इनकी लड़ाइयाँ चलती रहीं। येमेन, लेबनान, सीरिया, इराक जैसे देशों में जो युद्ध हो रहा था, उस युद्ध के पीछे यहाँ पर इन्हीं दोनों देशों का हाथ था। एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे थे, प्रॉक्सी वॉर कर रहे थे। तो हालात इतने ज़्यादा ख़राब हो गए तो चाइना बीच में आया और चाइना ने यहाँ पर ईरान और सऊदी अरेबिया के जो रिलेशन है वो यहाँ पर सेटल करवा दिए। अब ये दोनों साथ में मिलकर काम कर रहे हैं। इवन यहाँ पर इन्होंने बोला है कि अपना जो एम्बेसी है वो भी एक दूसरे के देश में ये ओपन करेंगे। तो 45 साल की लड़ाई के बाद मामला सुलझा है, ठीक है। तो एक तरफ यहाँ पर आप देख पाओगे सऊदी अरेबिया ने ईरान जिस जो कि कट्टर दुश्मन था, ईरान को भी यहाँ पर अपने साथ में कर लिया। दूसरी तरफ यहाँ पर चाइना भी सऊदी अरेबिया के साथ में हो गया और तीसरी तरफ सऊदी अरेबिया की सुरक्षा पीछे से यूएसए तो कर ही रहा है, है ना। तो यूएसए भी यहाँ पर यूएसए के साथ में जो रिलेशन है वो भी स्टेबलाइज है। तो ये कह सकते हो लीडरशिप जो कि यहाँ पर सऊदी अरेबिया आज के समय पर प्ले कर रहा है। अरब की दुनिया में, अरब वर्ल्ड में आप देख पाओगे तो कहीं ना कहीं सऊदी अरेबिया अरब वर्ल्ड का लीडर बन चुका है। लेकिन जिस प्रकार से ईरान और सऊदी अरेबिया साथ में आ रहे हैं, इससे यहाँ पर हो सकता है कि सऊदी अरेबिया और यूएसए के रिलेशंस ख़राब हो जाएं, क्योंकि आपको पता होगा ईरान और यूएसए की कभी नहीं बनती है। यूएसए ने ईरान के ऊपर ढेर सारे सेंक्शंस लगा रखे हैं, है ना, न्यूक्लियर प्रोग्राम को लेकर इतने सारे सेंक्शंस लगा रखे हैं, इनकी इकोनॉमी पूरी तरह से ख़राब हो चुकी है ईरान की। बट सऊदी अरेबिया ईरान अभी अपने रिलेशंस को एस्टेब्लिश कर रहे हैं, जिससे कि यहाँ पर जो यूएस है वो नाराज़ हो सकता है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। लेकिन फिर भी यहाँ पर बात यह है कि सऊदी अरेबिया की उसने अभी भी जो रिलेशन है वो एस्टेब्लिश करके रखे हैं, सभी को यहाँ पर आपस में पकड़ के रखा हुआ है। इवन जो जेदा है, जेदा जो जगह है सऊदी अरेबिया में, ये कहीं ना कहीं जगह बन चुका है पीस टॉक का। कई सारी चीज़ों की बातचीत वहाँ पे हो रही है। अभी सूडान में जो पूरा इशू हुआ था ना, सूडान का जो पूरी लड़ाई हो गई थी वहाँ पर, उस वहाँ पर कैसे मामला सुलझाया जा सकता है, कैसे शांति बनाई जा सकती है, उसको लेकर बातचीत भी अभी सऊदी अरेबिया के जेद्दा में हुई थी, वहाँ पे भी पीस टॉक की गई थी। तो ये कहीं ना कहीं यहाँ पे कह सकते हो कि इस अरब सुप्रीमेसी में जो सऊदी अरेबिया है इसको सबसे ज़्यादा एडवांटेज है। और सऊदी अरेबिया ने नाम भी कमाया पिछले कुछ समय में। आप देखोगे बा, बात है साल 2022 की, साल 2022 में इनकी जो जीडीपी है वो 8.7% से ग्रो करती हुई नज़र आई थी, यानी 1108 बिलियन डॉलर्स तक ये पहुंच गई थी इनकी जीडीपी, ठीक है। और सेकंड नंबर पर यूएई था।
और दुनिया का एक सबसे बड़ा ऑयल एक्सपोर्टर है। यानी सऊदी क्या करता है, सबसे ज़्यादा तेल का उत्पादन करने के बाद में दुनिया भर को बेचता है और उसी से इनकी मेन कमाई होती है। और इसी सऊदी की जो ऑयल इनकम है वो भी पिछले साल बढ़ी है 51% से, इक्यावन परसेंट से बढ़ती हुई नजर आई है। लगभग 228 बिलियन डॉलर्स का इन्होंने तेल बेचा है। तो ये अपने आप में कह सकते हो ये बेहतरीन चीज़ है। ऑयल मार्केटिंग के मामले में भी सऊदी अरेबिया काफ़ी आगे है। दुनिया भर की जो देश हैं वो अभी दो साल पहले बहुत ज़्यादा सफ़र किए हैं, बहुत प्रॉब्लम उठाए हैं, बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी है उन्हें कोविड की वजह से, क्योंकि ऑयल की डिमांड कम हो गई थी। बहुत कुछ इश्यूज़ यहाँ पर उन्होंने फेस किए हैं। इतनी वॉलेटिलिटी फेस करने के बावजूद भी यहाँ पर केवल इकलौती कंपनी है सऊदी अरामको नाम की कंपनी। ये दुनिया की सबसे बड़ी ऑयल कंपनी है। इसने अभी भी यहाँ पे प्रॉफिट कमाया है। भले ही कितने इशू आ गए हों, भले ही कितने इकोनॉमिक टर्मोइल देखने को मिले हों, उसके बावजूद भी सऊदी अरामको कंपनी का जो प्रॉफिट है वो काफ़ी मेंटेन रहा है। इन्होंने काफ़ी कुछ यहाँ पर गेन किया है, ऐसा यहाँ पे बोला गया। ये बात क्लियर हो गई। दूसरा यहाँ पे बोला जा रहा है कि भले ही सब कुछ अच्छा हो, लेकिन सऊदी अरेबिया में कुछ चैलेंजेस भी देखने को मिलेंगे, जैसे कि अभी जो रिलेशन है यूएई के साथ में, कतर के साथ में, वो केवल दिखाने के हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो रिलेशंस काफ़ी ख़राब भी हो सकते हैं। ठीक है, वो यहाँ पर कुछ इस प्रकार के चैलेंजेस भी नज़र आते हैं। नाउ एट द लास्ट यहाँ पे राइटर बोलते हैं इंडिया का स्टेक क्या है। देखो, इंडिया भी जानता है अरब वर्ल्ड में इंडिया का काफ़ी बड़ा वैल्यू है, है ना। व्यापार अरब कंट्रीज़ के साथ में इंडिया का काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाता है। तो हमें भी यहाँ पर ज़रूरत है किस चीज़ की, हमें भी यहाँ पर एक्सेप्ट करना होगा इस इंपॉर्टेंस की, और हमें भी यहाँ पर धीरे धीरे डेवलपमेंट जैसा हम देख रहे हैं अरब कंट्रीज़ के अंदर में, उसके हिसाब से हमें भी यहाँ पर इन स्ट्रेटजीज़ के अंदर इन्वॉल्व होना होगा। यानी हमने क्या करना है, अपने जो रिलेशंस हैं हमारे अभी जो सऊदी अरेबिया के साथ में रिलेशंस है, जो संबंध है वो काफ़ी अच्छे हैं, बट जिस लेवल पर होने चाहिए थे वैसे नहीं है। तो कहीं ना कहीं इन संबंध के अंदर अपग्रेडेशन होना ज़रूरी है, इन संबंधों को और बढ़िया करना ज़रूरी है। और इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, जो प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान है, सऊदी अरेबिया के किंग जो हैं, उनको वापस से इनवाइट कर सकते हैं। वापस से मतलब पिछली बार भी इनवाइट किया था, हाँ पिछले साल किया था, बट वो इनवाइट इनविटेशन कैंसिल हो गया था। मतलब कैंसिल का मतलब वो मीटिंग कैंसिल हो गई थी लास्ट लास्ट वक्त पे। बट अभी क्या है, अभी इनको हम बुला सकते हैं। जी ट्वेंटी की जो समिट है न्यू दिल्ली में आने वाली समिट होने वाली है न्यू दिल्ली के अंदर में, वहाँ पे इनको बुलाया जा सकता है। बुलाने के बाद में हम अलग से बैठकर सऊदी अरेबिया के साथ में बायलैटरल डिस्कशन कर सकते हैं, और वो डिस्कशन कई सारी चीज़ों को लेकर किया जा सकता है कि कैसे सऊदी अरेबिया और जो इंडिया है वो अपने ट्रेड पार्टनरशिप को बढ़ा सकते हैं, इकोनॉमिक पार्टनरशिप को बढ़ा सकते हैं, सोशो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर बात की जा सकती है। दोनों देश मिलकर अलग अलग प्रोजेक्ट्स का जो मुद्दा है वो उठा सकते हैं, है ना। तो ये यहाँ पे आप कह सकते हो कि इंडिया ज़रूर से इनके साथ में रिलेशंस मेंटेन कर सकता है, क्योंकि सऊदी अरेबिया एक किंग बनता जा रहा है अरब नेशंस में, तो इंडिया के सऊदी अरब के साथ में रिलेशंस मेंटेन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर हमें वेस्ट एशिया में चमकना है तो, क्योंकि सऊदी अरेबिया उधर वेस्ट एशिया में यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट कंट्री की तरह ग्रो कर रहा है। ये बात यहाँ पर राइटर मेंशन करते हैं। आई होप आपको यहाँ पर ये चीज़ें अच्छे से समझ में आ चुकी हैं।
तो ये था दोस्तों डिस्कशन। बाकी यहाँ पर ये आर्टिकल मैंने आपको बोला था वो नहीं पढ़ना है, वो आपके काम का बिल्कुल भी नहीं है, तो एग्जामिनेशन में उससे कोई हेल्प नहीं मिलने वाली है। बाकी फटाफट हम लोग अपने प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन को देखते हैं। तो आज का प्रीलिम्स का क्वेश्चन क्या था, 2013 में पूछा गया था कि संविधान के अकॉर्डिंग बात करें तो कौन सा यहाँ पर एक ऐसा फंडामेंटल, एक ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि हमारे देश के शासन के लिए ज़रूरी है, देश के शासन के लिए यहाँ पर एक मौलिक है, फंडामेंटल है। तो यहाँ पर वो है option number C, DPSP, that is directive principles of state policy. Directive principles of state policy के बारे में संविधान में लिखा हुआ है कि बिल्कुल ये हमारे देश के शासन के लिए एक मौलिक चीज़ है, एक इंपॉर्टेंट चीज़, एक फंडामेंटल चीज़ है डीपीएसपी। ठीक है, तो गाइज़ ये थे हमारे सारे के सारे इंपॉर्टेंट डिस्कशन। नाउ मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।